वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल इंडियन कानूनिन हिंदी में तो आज हम ये जानेंगे कि निशुल का कानूनी साहिता कैसे ली जा सकती है तो दोस्तो वीडियो में दीगी जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंसती रहे तो आज हम ये जानेंगे कि निशुल्क कानूनी सहायता कैसे ली जा सकती है निशुल्क कानूनी सहायता 1987 की सेक्शन 12 के तहट जिसकी आए एक लाग से कम होती है ऐसे व्यक्ति निशुल्क कानूनी सहायता पा सकते है इसमें महिलाएं बच्चे, SC और ST के लोग, मानव तसकरी से निर्मित लोग, बाड सुखा से परेशान लोग, जाती हिंसा से पेडित व्यक्ति, व्यक्ति विशेश पर अत्याचार, दिव्यांग, उद्योगी कामगार ये ऐसे व्यक्ति हैं, जो सभी कानूनी सहायता निशुल्क में प्रापत कर सकते हैं ऐसे लोगों को व्रिधी प्राधी करण में एक एप्लिकेशन देकर, NSL ले, किसी भी प्राधी करण में, after debit देकर, आय परमान पत्र और documents अप्लोड करने होंगे तो ऐसे में व्यक्ति निशुल्क कानूनी सहायता की मांग कर सकता है तो आई होप दोस्तों, आपको ये जानकारी पसंद आई होगी तो वीडियो में लाव्स तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यावाद